Question number ninth, a wooden article was made by the scooping out a hemisphere from each end of a solid cylinder as shown in the figure. जैसा फिगर में दिखाया है, यहाँ से इन्होंने हेमिस्फीयर कट किया है। If the height of cylinder is ten centimetre, ये हाइट कितनी दी हुई है हमें, टेन सेंटीमीटर दी है, and its base of radius three point five centimetre, ये कितना है, थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये इन्होंने इसका रेडियस दिया है। Find the total surface area of article, इसका आर्टिकल का एरिया हमें फाइंड आउट करना है। तो हम वन बाय वन चीज लिखते थे। लकड़ी के ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्ध गोला खोदकर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई है। बेलन की ऊंचाई दस सेंटीमीटर और आधार की त्रिज्या तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। हम इन चीज़ों को लिख लेते हैं। बेलन की त्रिज्या तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और बेलन की ऊंचाई कितनी है, बेलन की ऊंचाई हाइट ऑफ cylinder ये है हमारे हमें दी हुई दस सेंटीमीटर। अब बच्चों ये इंक्रीज हुआ है, देखो मैं इसको कलर करके दिखाता हूँ आपको। ये एरिया इंक्रीज हुआ, एक तो इस एरिया का हमने ये, और इधर से जो ये एरिया इंक्रीज हुआ इसका भी हमने सरफेस एरिया निकालना, और ये तो पोर्शन हमारे पास है ही है। आपने ये नहीं सोचना कि इसमें से हेमिस्फीयर जो है कट हुआ है तो इसका घटेगा, ये इंक्रीज होगा, एरिया इंक्रीज हो जाएगा। जो मैंने कलर किया है इस एरिया का हमने सरफेस एरिया निकालना है, और इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए अब यहाँ लिख लेते हैं total surface area of article, total surface area of article वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब देखिए क्या क्या चीज होंगी बच्चों इसमें। एक तो बेलन है टू पाई आर एच, और बेलन के साथ क्या है, दो अर्धगोले हैं, है ना, हेमिस्फीयर्स हैं, टू पाई are square एक और ये नीचे वाला टू पाई are square दूसरा अर्धगोला। इन दोनों को हम प्लस कर लेंगे बच्चों पहले, और हमारे पास क्या आ जाएगा, two pi r h plus four pi r square. ये हम अगर फॉर्मूले को सॉल्व कर लेते हैं तो हमें क्वेश्चन इजी हो जाएगा। हम यहाँ से टू पाई are common निकाल लेंगे, अंदर क्या रह जाएगा हमारे पास, एच प्लस टू are, ठीक है, आर भी हमें दिया हुआ है, एच भी हमें दिया हुआ है, two into twenty two upon seven, r कितना है हमारे पास दिया हुआ थ्री पॉइंट फाइव, इसको डेसिमल को कन्वर्ट कर लेते हैं हम, और एच दी हुई है हमारे पास ten plus two into three point five, क्योंकि आर दोनों की सेम आएगी। इसको टू से कट करते हैं, टू फाइव जा टेन, फाइव से कट किया, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवन से सेवन को कट कर दिया, ये ट्वेंटी टू आ गया इंटू टेन प्लस सेवन, ठीक है ना, कितना हो जाएगा हमारे पास ये seventeen, twenty two into seventeen. इस प्रकार क्वेश्चन जो है हमारा इजी हो जाता है। सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर और seven two thirty four and three thirty seven, three seventy four centimetre square हमारे पास इसका surfacearea आ जाएगा। तो बच्चों ये हमारा नाइन्थ क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। आपने इन सॉलिड्स में याद रखना है कि किस प्रकार कोई चीज़ इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, ठीक है।